द्रिश्टी पाढ़ा नमस्ते बच्चों आपका स्वागत है हमारे चैनल पर मैं हूँ आपकी दोस्त द्रिश्टी और आज हम मिलकर बनाएंगे एक शांदार टू ट्रक तो कैसे बनाते हैं हम इसे यह जानने के लिए इस वीडियो को अंद तक देखें क्योंकि इसमें आपक कुछ खास मस्ती डाली है जो आपको हर पल में हंसी के रूप में मिलेगी तो बच्चों अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करना न भूलें इससे हमें ही पता चलेगा कि आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है तो हम आपके लिए और भी इसी तरह की मस्ती भरी वीडियोस लाएंगे तो जल्दी से लाइक और सब्सक्राइब करें और हम सब मिलकर इस मज़ेदार तू ट्रक की यात्रा को शुरू करें यह रहा हमारा सुपर पावरफुल टू टू क्योंकि यह बहुत मजबूत है और अन्य वाहनों को फीच सकता है तो ट्रॉप को असेंबल करने से पहले हमें इसके पाक्स को समझना होगा इसमें हमें कई रोमान्चक और महत्वपूल हिससे मिलेंगे यह और यह है वीन्स जिसे हम पही कहते हैं यह और यह है प्लाटफोर्म यह है आम यह है वायर रूपन हो यह है स्टेरिंग कॉंसल यह है सीज यह है केविन और यह है पंपा तो बच्चों चलिए टू टू ट्रक को अस्ट करना शुरुआत करते हैं तो ट्रक को असेंबल करते समय ध्यान से देखना मैं कैसे इसके सभी पाट्स को एक एक करके सही तरीके से प्रॉपल सेट करती हूं दीखो बच्चों यह है हमारे वील्स यह बहुत ही ताकतवर हैं जोकि टू ट्रक वहां के दूनों तरफ लगाए के विए ऐसे से कि हमारी टू ट्रक हर जगह जा सकती है बीना किसी दिक्कत के तो सबसे पहले मैं राइड साइड वील्स को लगा दीं हूं यह दिखो वैम को मैंने राइड साइड लगा दिया और यह रहा हमारा दूसरा वील बिल्कुल वैसा ही है जैसा पहला वाला था। यह हमारी टू ट्रक को संतुलिक बनाए रखेगा, कहीं भी जाए. तो यह रहा लाफ्ट साइड का हिस्सा, और यह मैंने वील को लाफ्ट साइड भी लगा दिया, तो अब आगे बढ़ते हैं, यह रहा हमारा पहला प्लेट फॉर्म और यह पीले रंग का है. यह देखो, यह लग गाया, इसके उपर हमारा रामदायक, सीट और स्टाइलिश स्टीरिंग कंसूर को लगाएंगे जिससे टू यह ट्रक को जलाना और भी मज़ेदार होगा. अब हम आते हैं हमारे दूसरे प्लेट फॉर्म के ओर और यह लाल रंग का है. लाल रंग का प्लेट फॉर्म तो बहुत खुब सुरत लग रहा है, जैसे हमारी टूलेट ट्रक का दिल हो. यह देखो, लाल रंग के प्लेट फॉर्म को भी हमने लगा दिया. इसके उपर हम आम, रूप और फॉर्म को लगाएंगे ताकि हमारा टूलेट ट्रक और भी शक्तिशाली बन जाए. तो अब आगे बढ़ते हैं, यह रहा हमारा आम. यह बहुत ही मजीदार है, क्योंकि यह दूसरे बहानों को खीचने में मदद करता है. इसे हम आसानी से लगा देते हैं, देखो यह आम लग गया. और अब हम हमारी वायर रूप और हुप को लगा देते हैं. इससे तू यह ट्रक किसी भी वाहन को खीच सकता है, जैसा कि एक सुपहीरो करता है. आए बच्चों, अब हमें लगाना है हमारी तू ट्रक का राजा, स्टीरिंग कंसोल को, जिसका काम है हमारी तू ट्रक को बड़े मस्ती से चलाना. इस स्टीरिंग कंसोल से हम हमारी तू ट्रक को कहीं भी गुमा सकते हैं. यहाँ से हम हमारी मस्त यात्रा शुरू करेंगे इसके हंदल से हम हमारी तो ट्रक को बिलकुल जैसे चाहे वैसे गुमा सकते हैं तो बच्चों, तैयार हो जाओ हसी और मस्ती के साथ हमारे सुपर स्टीरिंग कंसूर के साथ और अब देखो, बच्चों, आ गई हमारी टूयर ट्रक की सीट इसकी बड़ी बड़ी सीचे जैसे कि हमें किसी महराजा की दर्बार में बैठने का मौका मिला हो इस पर बैठ कर हम अपनी यात्रा का मज़ा करेंगे अब हस्ते हस्ते इस सीट पर बैठे और चले आगे की ओर, क्योंकि इस यात्रा में होगा हसी का हंगामा अब हम लगाएंगे टू ट्रक ड्राइव के कैब के बिन को कैप के बिन टू ट्रक वाहन का ही हिस्सा है जिसे लगाने से हमारी टू ट्रक सुन्दर दिखेगी और इसके साथ ही टू ट्रक के सामने वाले भाग को कवग करेगा इसमें ड्राइवर और सहायक का स्थान होता है जो सुरक्षा की सुविधा प्रदान करता है इसमें कई महित्वपूर्ण घटक होते हैं जो हमें वहान चलाने और सुरक्षित रूप से यात्रा करने में मदद करते हैं ये देखो बच्चों कैप के बिन ये लग गया बच्चों अब हम लगाएंगे बंपर ये हैं हमारी टूयर ट्रक की रक्षा की चाबी तो देखो हम एक बंपर को लगा दिया इस बंपर से हमारी टूयर ट्रक को किसी भी चीज से तक्राने से बचाएगा जैसे हम अपने दोस्तों को किसी मस्ती भरी खेल में बचाते हैं ठीक वैसे ही या बंपर हमारी टूयर ट्रक को सुरक्षित रखेगा तो बच्चों, अब हसी के साथ तयार हो जाओ, क्योंकि हमारा टूय ट्रक बिलकुल तयार है हसी और मस्ती के साथ आगे बढ़ने के लिए तो देखा बच्चों आपने, हमने हमारे नई दूस्ट टू ट्रक को सफल सा फुल्वक असेंबल कर लिया, जिसका हमने नाम रखा है तो टाइटन इसकी मज़ेदार बात यह है कि यहान्य वाहनों को खीचने में मदद करता है यही एक बहादूर और मज़ेदार ट्रक है, जो खीलने और मस्ती करने के लिए बिलकुल तयार है तो चलो बच्चों, अब हम इस टू टाइटन को स्टार्ट करते हैं, यह स्टार्ट हो गया और अब हम इसके हॉन्ट को बजा कर चेक करेंगे तो ध्यान से सुनो बच्चों, क्योंकि हमारी टू ट्रक का हॉन्ट बजाना बहुत ही मज़ेदार होता है हॉन्ट की द्वनी बहुत ही खास है, जैसे आपके एक छोटी से मित्र की मुस्कान तो बच्चों, यह रहा हमारा हॉन्ट तो घ्यान से सुनो क्योंकि हमारी तो ट्रक का हॉन बजाना बहुत ही मज़ेदार होता है हॉन वो खास आवाज है जो हमारी तो ट्रक से निकलती है इसलिए बच्चों अब हम हॉन को बार-बार बजा बजा कर मस्ती करते हैं थोड़ी देर एक दू तीन वाह कितनी बड़िया आवाज है हॉन की बच्चों क्या आपको मालू है कि तो ट्रक की हॉन का उप्यों कब और क्यों किया जाता है चलिए बच्चों आज जानते हैं हॉन की बारे में हॉन एक मेहित्वपूर्ण सुरक्षा उपाए है हम इसे उन समयों में बजाते हैं जब हम अन्य वाहनों या पैदल चलने वालों को चेताबनी देना चाहते हैं ताकि वे हमारी पहुच की सूचना सुन सके और सभी सुरक्षित रूप से रास्ता साफ कर सके इससे दूसरे लोग सुरक्षित रूप से हमारी पहुच का पता लगा सकते हैं जिससे दुर घटनाए रूप की जा सकती हैं और हाथसे से बच सकते हैं और अब हम च्रेक करते हैं अपनी तो ट्रॉप के ब्रेक को ब्रेक वल जादूग है जो हमारी तो ट्रॉक को रुखने में मदद करता है जैसे हम अपने कदमों को रूप कर खड़े हो जाते हैं ठीक वैसे ही तो ट्रॉक का ब्रेक उसे कहीं भी रूप देता है ब्रेक को हम एक बटन या पैदल के दबाने से ओन या ओफ कर सकते हैं तो बच्चों, यह रहा हमारा मित्र ब्रेक जो हमें सुरक्षित यात्रा का आनद लेने में मदद करता है और अब हम इस ब्रेक को लगा-लगा कर देखते हैं कि कैसे हमारी तुट्रक बिना किसी समस्या के खहती है अब हम इस तुट्रक बाहन को चला देंगे देखेंगे कि यह दूसरे बाहनों को सुरक्षित रखने में कितना माहिर है तो चलिए इसे चलाते हैं और रूट पर पड़े खराब बाहनों को साइड में सुरक्षित रखते हैं तो तेयार हो जाओ बच्चों क्योंकि अब आने वाला है बहुत ही मज़ा तो अब हम इसे धीरे धीरे चलाते हैं और रूट पर पड़े खराब बाहनों को खीच कर साइड में रखते चलेगे यह देखो रूट पर किनारे खराब बाहन खड़ा है और इससे धुमन निकल रहा है चलो पहले होन बजाते हैं ताकि आसपास यदि कोई इसका मालिक हो तो वो आ जाए लगता है कोई नहीं है तो चलो इसको खीच कर रूट से हटाते हैं यह देखो बच्चो रूट पर खड़ी खराब वाहन को तो ट्रक ने सुरक्षित हटा दिया कितना मजा आ रहा है चलो अब और आगे के और बढ़ते हैं यह देखो तो ट्रक बढ़ी मज़ेदार अंदाज में रूट पर बढ़ रहा है तो ट्रक जैसे ही रूट पर खड़ी खराब वाहन को दुबारा से देखेगा वो खुद उस वाहन के पास जाकर रूट जाएगा और खराब खड़ी वाहन को साइड में सुरक्षत तरीके से ले जाएगा यह देखो यहाँ पर भी खराब वाहन खड़ा है चलो इसको भी खीच कर रूट से हटाते हैं पहले एक फॉन बजाते हैं ताकि यदि आसपास इसका कोई मालिक हो तो आ जाए लगता है कोई नहीं है तो चलो इसको भी खीच कर रूट से हटाते हैं ये देखो, तू ट्रक ने रूट से खराब खड़े वाहन को हटा दिया अब और आगे की ओर बढ़ते हैं ये देखो, यहाँ पर भी खराब वाहन खड़ा है चलो, इसको भी खीच कर रूट से हटाते हैं पहले खौन बजाते हैं, ताकि यदि आसपास इसका कोई मालिक हो, तो आज आए लगता है इसका भी कोई मालिक नहीं है, तो चलो इसको खीच कर रूट से हटाते हैं ये देखो, रूट से हटा दिया विल डन, तो ट्राक, तो बच्चो, बताओ, आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए हो, तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, ताके आप हमारे आने वाले वीडियो को मिस न करें आपका स्पोर्ट हमारे लिए बहुत महत्वपून है थांक्स पूर वाचिंग, मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए, बाबाई